हे गाइस, वेलकम, स्वागत है आप सभी का बैच अर्जुना में। मैं हूं dr lokesh bali और साथियों बैच अर्जुना की आज एक क्लास नंबर 29 और Research की क्लास होने वाली है साथियों, क्लास नंबर थर्ड। तो साथियों आज हम पढ़ेंगे अनुसंधान के प्रकार, टाइप्स ऑफ अनुसंधान। ये जो टॉपिक है ना, टाइप्स ऑफ अनुसंधान, ये पूरे Research की क्लास की रीढ़ की हड्डी है एक प्रकार से देखा जाए तो। मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूं। ये जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है टाइप ऑफ Research, ये साथियों रीढ़ की हड्डी है पूरे Research के टॉपिक की, क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो टाइप ऑफ Research से ही संबंधित आते हैं, चाहे वो अप्लाइड Research हो, चाहे वो अनुसंधान Research हो, चाहे वो, वो, आ, साथियों, आ, सर्वेक्षण Research हो, चाहे वो ऐतिहासिक Research हो, जितने भी संबंधित क्वेश्चंस आते हैं वो सब इस टॉपिक से आते हैं, अनुसंधान के प्रकार से। तो ये कह सकते हैं कि मेरी आज तक जितनी भी क्लास हुई है अनुसंधान की, उनमें या आगे होने वाली कुछ क्लासों में जो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है वो आज की क्लास में कवर करवाया जाएगा। तो अब होने वाला क्या है, जितने भी स्टूडेंट हैं सब पेन कॉपी निकाल लीजिए। देखो मेरी क्लास में एक नियम है, आप एक डायरी बना लो, उस डायरी को एक पेन और डायरी अपने साथ रखो, तभी आप मेरी क्लास देखा करो, अन्यथा आपको मेरी क्लास को देखने की आवश्यकता नहीं है। तो जितने भी लोग हैं सब लोग एक बार पेन कॉपी आप लोग निकाल लीजिए। अब मैं आप लोगों के कमेंट्स वगैरह देखना शुरू कर देता हूं। डायरी बना के रखो भाई, जब पार पड़ेगी मेरी क्लास को बिना डायरी नहीं देखना किसी को भी, बिना डायरी कोई भी क्लास को नहीं देखेगा। चलिए नोट करते जाएंगे साथ में। चलिए अंसारी भाई स्वागत है, सब लोग नोट कर लीजिए, डायरी निकाल लीजिए सबके सब। आज मैं सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक अनुसंधान के प्रकार आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं। जब तक आप डायरी निकालिए फटाफट से, मैं इसका रिमोट ढूंढ लेता हूं। आज यार मैं थोड़ा नहाने में लेट हो गया था, नहाने में थोड़ा सा लेट हो गया था। पाँच सात मिनट आज हमने क्लास स्टार्ट की, मैं नहाने चला गया था, तो नहाने में मुझे थोड़ा सा लेट हो गया था। सारे लोग पेन कॉपी निकाल लीजिए, आज हम अनुसंधान के प्रकार समझने वाले हैं। आपको प्रॉपर आवाज आ रही है गाइस? अरे महाराज, आज का टॉपिक साथियों कई मायनों में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। लाली, रिमोट वगैरह ना टीवी का वहां पर फोन कर लाली को। रिमोट वगैरह ना पाऊंगा, पढ़ाऊं कैसे मैं? अरे इसका रिमोट होता है यार, वो मिल नहीं रहा है आज, पता नहीं वो कहाँ रख दिया। चलिए, तो नोट्स आपको बराबर मिल रहे होंगे। ये टेलीग्राम चैनल है हमारा, इस पर नोट्स मिल रहे हैं आपको साथियों, इस पर आपको बराबर नोट्स मिल रहे होंगे। Dr lokesh bali Telegram channel पर आपको नोट्स यहाँ पर साथियों रोज देखने को मिल रहे होंगे वाले हैं साथियों। देखो अब तक मैंने क्या क्या पढ़ा दिया है पिछली क्लासेज में, Research में मैंने आपको शोध का अर्थ समझा दिया है, शोध की प्रमुख परिभाषा समझा दी है, पिछली क्लासेज को जाकर देखना है आप लोगों को। अनुसंधान की विशेषता समझा दी है मैंने आप लोगों को, अनुसंधान की प्रकृति नेचर ऑफ Research भी मैंने आपको समझा दिया है। अनुसंधान के प्रकार के कुछ टॉपिक मैंने कल कवर कर लिए थे, आज उन टॉपिक्स को मैं यहां पर आगे बढ़ाने वाला हूं। तो इन टॉपिक्स को नोट करना हमारे लिए जरूरी है। चलिए, कॉपी पेन निकाल लिया सबने? सब लोगों ने कॉपी पेन निकाल लिया क्या? ठीक है यार, मेरा ना घड़ी मिल रही ना अब हमको सारी चीज मिल गई है। एक्चुअली जल्दीबाजी में क्लास स्टार्ट की थी ना, इसीलिए सारी चीजें इधर उधर अस्त व्यस्त हो रही थी। अब कूल माइंड से हम एक एक चीज की तैयारी यहां पर शुरू करते हैं। अनुसंधान के प्रकार क्या हैं? कल मैंने आपको टाइप ऑफ Research में एक चीज समझाई थी, व्यवहारिक अनुसंधान। पिछली क्लास में मैंने आपको अप्लाइड अनुसंधान समझाया था। व्यवहारिक अनुसंधान वहां काम आता है जहां हम किसी भी चीज को, एक तो अनुसंधान ये समझाया था व्यवहारिक, और एक मैंने समझाया था मूलभूत अनुसंधान। मूलभूत अनुसंधान का मैंने आपको बताया कि प्रकृति से जुड़ी हुई चीजों पर स-, का, कार्यरत करता है। व्यवहारिक का मैंने बताया कि क्रियात्मक जो समस्याएं होती हैं, जैसे कि किसी भी चीज को बेहतर बनाने के लिए, किसी भी चीज को बेहतर बनाने के लिए जो Research किया जाता है वो क्रियात्मक अनुसंधान के अंतर्गत आता है। अब देखो, इतने सारे अनुसंधान की हमको आवश्यकता क्यों पड़ी? क्लास यहां से शुरू करते हैं कि इतने सारे अनुसंधान की आवश्यकता क्यों पड़ी है। क्योंकि अनुसंधान के बहुत सारे टाइप्स हैं और हर प्रकार के अनुसंधान को करने के लिए एक अलग नियमावली का प्रयोग किया जाता है। जैसे बहुत से अनुसंधान ऐसे होते हैं जो तुम घर बैठकर ही कर सकते हो, और कुछ अनुसंधान ऐसे होते हैं जिनको आपको, अ, जो मैंने बोला था कि द्वितीय और प्राथमिक दो प्रकार के मटेरियल होते हैं जो अनुसंधान हम करते हैं। तो कोई होता है जो द्वितीय से काम चल जाता है और किसी किसी में आपको प्राथमिक मटेरियल की आवश्यकता पड़ती है, यानी प्राथमिक और द्वितीयक आंकड़ों की आवश्यकता पड़ती है, जो मैंने पिछली क्लास में आप लोगों को समझाया था। तो आप लोगों को व्यवहारिक और अप्लाइड, अ, समझ आ गया जो मैंने पिछली क्लास में समझाया था, व्यवहारिक और ये समझाया था मैंने आपको, क्या ये समझ आ गया था साथियों? पिछली क्लास में मैंने आपको जो व्यवहारिक और ये समझाया था, अप्लाइड Research और, अ, मूलभूत Research, क्या वो समझ लग गया था क्या? ओके, तो आज हम पढ़ेंगे साथियों सर्वेक्षण अनुसंधान किसे कहते हैं। क्या कहते हैं? आज हम पढ़ेंगे सर्वेक्षण अनुसंधान किसे कहते हैं। कॉपी पेन निकाल लीजिए, आइए सर्वेक्षण अनुसंधान के बारे में जानते हैं। ये जो अनु-, अनुसंधान होता है ना, सर्वेक्षण अनुसंधान, इसमें आंकड़ों की आवश्यकता पड़ती है, डेटों की आवश्यकता पड़ती है। जैसे कि मान लो आप हिस्ट्री का, हिस्ट्री से अगर आप पीएचडी कर रहे हो तो वो आपका ऐतिहासिक अनुसंधान में काउंट किया जाएगा, और अगर आप मान लो जनगणना कर रहे हो तो उसको सर्वेक्षण अनुसंधान में काउंट किया जाएगा, क्योंकि यहां पर आंकड़ों की आवश्यकता होती है। तो क्या होता है कि इस प्रकार के अनुसंधान का संबंध दो या दो से अधिक चर, चर का मतलब होता है पहलू, लिख लो आप कॉपी में, कॉपी में लिख लो, चर का मतलब होता है पहलू या स्तंभ। जैसे अब यहां पर चरों की अगर मैं बात की जाऊं, की जाए तो ये जो लैपटॉप है आपको यहां पर दिख रहा है, इसका एक चर है ये डिस्प्ले, एक चर है इसका डिस्प्ले और एक चर है इसका सीपीयू, क्योंकि ये दोनों ही एक साथ काम करेंगे। ये चर है, स्तंभ है इसके एक तरीके के। ये क्या है, स्तंभ है। ये लैपटॉप है, इसका एक चर क्या हो गया, डिस्प्ले हो गया, और एक चर क्या हो गया, इसका सीपीयू हो गया। जो ये सारी चीजें, ये दोनों ही साथियों अलग अलग चर हैं और इन अलग अलग चरों के, इन पहलुओं के अलग अलग काम होते हैं। तो यहां पर एक चीज को देखते जाओ कि इस प्रकार के अनुसंधान का संबंध दो या दो से अधिक चरों से संबंधित घटनाओं के आंकड़ों, देखो डेटा, इस चीज को ध्यान रखना, घटनाओं के आंकड़ों का संकलन, संकलन का मतलब होता है उसको इकट्ठा करना। लिखते जाओ, कॉपी क्यों बनवाइए, इसीलिए बनवाइए कॉपी लिखने के लिए। संकलन का मतलब लिखो इकट्ठा करना, एकत्रित करना, एकत्रित करना। यहां पर क्या है कि इन आंकड़ों को एकत्रित करना, वर्गीकरण करना। वर्गीकरण का मतलब होता है बंटवारा, बांटना, हिस्सेदारी करना अलग अलग नियमों के हिसाब से। जैसे कि आप चार भाई हैं और आपके पास में चार चीज हैं, तो आपने एक एक को एक एक चीजें दे दी। तो क्या होता है सर्वेक्षण Research में संकलन किया जाता है, एकत्रित किया जाता है, वर्गीकरण किया जाता है, ताकि दोनों चरों के मध्य साहचर्यात्मक संबंध बने रहे। मान लो आप लोग दो भाई हैं, दो भाई, एक बहन और एक भाई है, और आपके पिता की समान संपत्ति है, तो दोनों में भाईचारा बना रहे, इसलिए संपत्ति को आधा आधा बांट दो, भाईचारा बना रहेगा। अगर किसी को ज्यादा दे दी, किसी को कम दे दी, तो वो झगड़ा उत्पन्न हो जाएगा। तो आंकड़ों का जो सर्वेक्षण अनुसंधान होता है, इसमें हम आंकड़ों को इकट्ठा करते हैं और उसका वर्गीकरण करते हैं, और वर्गीकरण भी कैसा करते हैं, सहचारात्मक संबंध। क्या करते हैं, ताकि उनका संबंध बना रहे। इस प्रकार के अनुसंधान का स्वरूप अन्वेषणात्मक यानी एक्सप्लोर करने का रहता है। इसके द्वारा जनसंख्यात्मक अध्ययन सफलतापूर्वक किया जाता है। अब एक बात ध्यान समझो, सर्वेक्षण जो Research होता है वो गणना के काम आता है। आप अगर जनसंख्या का आकलन कर रहे हो तो जनसंख्या के अनुसार आएगा, यानी कोई भी ऐसी चीज जिसमें अगर आप गणना कर रहे हो किसी भी चीज की, तो उस Research को हम कहेंगे सर्वेक्षण अनुसंधान। देखो अब तक मैंने आपको तीन अनुसंधान आपको यहां पर समझा दिए। सबसे पहले मूलभूत अनुसंधान समझा दिया। मूलभूत अनुसंधान का मतलब होता है कि ऐसे सभी पहलू जो प्राकृतिक घटनाओं से जुड़े हुए हैं, जो प्रकृति से जुड़े हुए हैं, चाहे वो पृथ्वी हो, चाहे सूर्य हो, चाहे चंद्रमा हो, चाहे मतलब ऐसी चीज जो प्राकृतिक हो, उन सब चीजों को क्या कहते हैं साथियों, उन सब चीजों को कहते हैं मूलभूत अनुसंधान में वो सारी चीजें शामिल आती हैं। लिखिए, पहला मूलभूत अनुसंधान लिखिए सबके सब, मूलभूत अनुसंधान लिख लीजिए, मैंने जो इस तरीके से बताया उसके अनुसार मूलभूत अनुसंधान लिख लीजिए। दूसरा अनुसंधान समझा था हमने अप्लाइड Research. अप्लाइड Research के बारे में लिखिए, ऐसा सर्वेक्षण या ऐसा Research जो हमारी रोजमर्रा या भौतिक जीवन को आसान बनाने के लिए किया जाता हो। लिखिए, कॉपी इसलिए बनवाइए महाराज, आज की क्लास पूरे Research की रीढ़ की हड्डी है। अगर आज की क्लास आपने ढंग से समझ ली तो ये लगा लो, फिर इस रीढ़ की हड्डी में से शाखाएं जाएंगी जो आपके लिए बहुत ज्यादा आसान रहेंगी। इसलिए आज की क्लास ये मेक श्योर करना है कि आज ये पूरी क्लास देखनी है, जो लोग अभी देख रहे हैं और जो लोग बाद में देख रहे हैं वो भी, ठीक है, ओके। और जो लोग बाद में इस क्लास को देख रहे हैं ना, सब अपना अपना नाम लिखो ताकि मुझे पता लग जाए कि कौन कौन इस क्लास को बाद में देख रहा है। दोबारा से समझो, दोबारा से बोल देता हूं। अप्लाइड Research अंग्रेजी में कहते हैं, हिंदी में कहते हैं व्यवहारिक Research, व्यवहारिक शोध। अप्लाइड Research उन्हें कहा जाता है जिनसे, जिनके द्वारा, अप्लाइड Research जिनके द्वारा हमारी रोजमर्रा की भौतिक सुविधाएं आसान बनाई जाती हों, उनको व्यवहारिक Research कहते हैं। उदाहरण के लिए, पहले हमारा ये जो मोबाइल था, पहले ये हमारा जो मोबाइल था केवल फोन करने के काम आता था, लेकिन इसके यूज को देखते हुए, इसके अप्लाइड उसको देखते हुए आज इस Research को, इसको आज इसको इतना फैला दिया गया है या इसमें इतने फीचर्स दे दिए गए हैं कि हमारे रोजमर्रा की जिंदगी आसान हो गई है। ये अप्लाइड Research का हिस्सा है। इसमें जितने भी तकनीकी के अनुसंधान आते हैं वो सब अप्लाइड Research में आते हैं। अब यहां से आगे तीसरा Research लिखो, सर्वेक्षण अनुसंधान या सर्वे Research. सर्वे Research के अंतर्गत हम उन पहलुओं को रखते हैं, लिखते जाइए, ये अलग चीज लिख रखी है, आप जो मैं कहूं उनको लिखिए ताकि आप ज्यादा देर तक याद रख रख सकें। सर्वेक्षण Research उन पहलुओं को कहा जाता है। देखो मेरी इस क्लास को आप ऑफलाइन समझो, मेरी इस क्लास को ऐसा समझो कि हम ऑफलाइन क्लास देख रहे हैं, राइट, ऐसा समझ के चलिए आप। सर्वेक्षण Research के अंतर्गत हम उन चीजों को रखते हैं जिनमें गणना की आवश्यकता होती है, आंकड़ों की आवश्यकता होती है। यहां इसमें आंकड़ों का संकलन यानी इकट्ठा करना, वर्गीकरण यानी डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है। सर्वेक्षण अनुसंधान, जनगणना इत्यादि करने में सहायक होता है। अब तीन सर्वेक्षण विधि हमने अच्छी तरीके से पढ़ ली है, राइट भाई। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, जितने भी इस क्लास को देख रहे हैं इस समय, तकरीबन साढ़े तीन सौ लोग इस समय लाइव देख रहे हैं, मैं उनसे पूछना चाहूंगा कि तीन Research समझाए मैंने आपको, आधारभूत Research, व्यवहारिक Research और सर्वेक्षण Research. क्या तीनों Research आप लोगों को समझ में आ गए हैं क्या? मुझे बताइए। चलिए, क्या आपको तीनों Research समझ आ गया है? और मैं ये भी देख लेता हूं कितने लोगों ने वीडियो लाइक कर दिया है। अरे बड़े खुदगर्ज निकले आप लोग, तो वीडियो लाइक ही नहीं किया आप लोगों ने। करो लाइक। नीचे लिखो कि मैं कभी नहीं भूलूंगा, अंग्रेजी में लिखो नेवर फॉरगेट, या हिंदी में लिखो कि मैं कभी नहीं भूलूंगा इन तीन Research को। मैं पीएचडी के दौरान मैंने चार साल तक Research पढ़ा है। जब मैंने पीएचडी किया था तो मैंने चार साल तक Research पढ़ा है। मैं Research का एक अच्छा विद्यार्थी हूं और और आपको मेरे इस अनुभव का जरूर लाभ मिलेगा। आपको ऐसा दिमाग में ऐसा बिठा दूं एक एक चीज को कि जीवन में आप Research ना भूलो। जब आप प्रोफेसर बन के अपने स्टूडेंट को पढ़ाओगे ना, तब आप इन चीजों को दोहराओगे। ग्रेट, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं और अब हम पढ़ेंगे साथियों टेक्निकल Research किसे कहते हैं। इसको कहते हैं प्रविधि अनुसंधान, इसे कहते हैं साथियों टेक्निकल Research. नोट करो, कॉपी निकालो। कितने लोग इस कॉपी, मेरी मुझे बात बताओ, जो लोग बाद में देख रहे हैं ना वो भी कहना, अभी ईमानदारी से, ईमानदारी से, ईमानदारी से ये बताओ, तुम्हें अपनी महिला मित्र की या पुरुष मित्र की कसम है, ईमानदारी से बताओ कितने लोग कॉपी पेन लेकर बैठे हैं, कितने लोग कॉपी पेन लेकर बैठे हैं, ईमानदारी से बताओ, ईमानदारी से बताओ कितने लोग कॉपी पेन लेकर बैठे हैं। पढ़ाने का मजा तब आएगा जब आप एक एक चीज नोट करते चलो साथ में।
स्टाइल विथ मीना, तो यहां स्टाइल मारने के लिए आई हो क्या? स्टाइल विथ मीना। मेरी क्लास में वही स्टूडेंट रहेगा जो कॉपी पेन लेकर बैठेगा, नहीं तो क्लास छोड़कर जा सकते हो आप अभी, और कभी आना भी मत भले ही। मेरी क्लास में वही स्टूडेंट आएगा जो अपने पास कॉपी और पेन लेकर बैठेगा, ताकि एक एक चीज नोट कर सके और मुझसे पूछ सके। ऐसे हवा में पढ़ाने के लिए नहीं आया हूं मैं, समझे सबके सब। और जो बाद में देख रहे हैं उनसे भी कह रहा हूं, आप लोगों से ही कह रहा हूं मैं, बाद में देख रहे हैं उनसे सब, आज वार्निंग दे रहा हूं, अगली जितनी भी क्लास होंगी, पहले क्लास चलने से पहले आपको कॉपी पेन लेकर बैठना है क्लास में। और रोज रात को 9 बजे क्लास होती है ये। चलिए, अगर नहीं लिया है तो निकालो, नहीं निकाला बताओ। हाँ, रिवीजन के लिए क्लास देखती हूं, तुम तो महाज्ञानी हो ना, सारा ज्ञान तो देख पहले ही ले लिया, कहां से लिया देवी वो ज्ञान जो आप मेरी क्लास को रिवीजन के लिए देख रही हो? मेरी क्लास कोई रिवीजन के लिए नहीं है, मेरी क्लास आधार है सब्जेक्ट का, स्तंभ, और मैं कोई भी चीज रिवीजन के लिए नहीं पढ़ाता हूं। ऐसा पढ़ाता हूं कि बाद में रिवीजन करने की आवश्यकता ही ना पड़े। चलिए दोबारा आ जाओ। अब हम पढ़ेंगे टेक्निकल Research किसे कहते हैं। इस प्रकार के अनुसंधान का संबंध निरीक्षण विधि से संबंधित समस्याओं के समाधान से है। जब किसी चर के अवलोकन की एक या एक से अधिक विधियां उपलब्ध हों तो प्रविधि अनुसंधान विधियों का तुलनात्मक अध्ययन करके उसका गुण व कारणों के आधार पर प्रभावित का स्पष्टीकरण करते हैं। अब मान लो कि कोई व्यक्ति हमारी इस क्लास का शोध करना चाहे, जब हमारे पास एक विधि से ज्यादा विधि अगर किसी चीज को Research करने में हो तो हम उसकी तुलनात्मक रूप से Research करेंगे। एक उदाहरण के रूप में आप समझने का प्रयास करो। मैं एक ऐसा उदाहरण दे देता हूं जो आपको सबको समझ लगे। एक है साथियों अकबर। अकबर बादशाह का नाम सर होगा, अकबर बादशाह का नाम आपने जरूर सुना होगा। अकबर का सामाजिक आधार पर अध्ययन, एक चीज ये रही, एक है अकबर का धर्म के आधार पर अध्ययन। हम एक ही चीज का, एक ही व्यक्ति का दो तरीके से अध्ययन कर रहे हैं, एक है सामाजिक आधार से आधार पर और एक है साथियों धर्म के आधार पर। उसी के परिप्रेक्ष्य में हम यहां पर साथियों औरंगजेब का भी अध्ययन करते हैं। अगर हम औरंगजेब का भी धर्म के आधार पर और सामाजिक आधार पर अध्ययन करें तो इस प्रकार के अध्ययन को तुलनात्मक अध्ययन कहा जाता है। कि यानी आप औरंगजेब के राज्य को भी धर्म और समाज के आधार पर देख रहे हो और आप अकबर के राज्य को भी धर्म और समाज के आधार पर देखकर यह तुलना कर पाओगे कि इन दोनों की परिस्थितियों के आधार पर कौन सा राज्य ज्यादा बेहतर था। राइट। इस प्रकार के अनुसंधान को तुलनात्मक अनुसंधान कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको? प्रविधि अनुसंधान। जहां पर एक से अधिक विधि अगर हमारे पास हैं, एक से अधिक विधि अगर हमारे पास हैं किसी प्रकार के Research करने के लिए, तो उसको हम प्रविधि अनुसंधान कहते हैं। ये बात समझ लगी आपको? Very good. अगला और सबसे महत्वपूर्ण है व्यवहारिक अप्लाइड अनुसंधान तो हो गया था हमारा, ओके ये हो गया था। आलोचनात्मक अनुसंधान, ध्यान, कॉपी निकालिए। अब है साथियों आलोचनात्मक Research किसे कहते हैं, आलोचनात्मक Research किसे कहते हैं, ध्यान से कीजिए। देखो यार, मैं आपसे कुछ नहीं मांगता हूं, मेरी क्लास निःशुल्क होती है जब से मैंने यहां पर पढ़ाना शुरू किया है, पर मेरी क्लास में एक ही चीज आपको गुरु दक्षिणा के रूप में मुझे देनी पड़ेगी, और वो क्या है कि या तो वीडियो को लाइक करके एक बार वीडियो को शेयर कर दिया करो। यही चीज अपनी यहाँ पर गुरु दक्षिणा के रूप में है कि आप वीडियो को यहाँ पर क्या कर दिया करो, शेयर कर दिया करो, बस इसी में अपना काम बन जाएगा। कितने लोग मेरे वीडियो को शेयर करते हैं ईमानदारी से बताओ, आप मुझे ईमानदारी से बताओ कि आप ऐसे कितने लोग मेरे इस वीडियो को शेयर करते हैं। किया करो डेली। चलिए, आलोचनात्मक अनुसंधान का मतलब क्या होता है? जैसे आप किसी की आलोचना कर रहे हो, आलोचना समालोचना तो अलग-अलग शब्द होते हैं। ये एक शब्द होता है पूर्व अवधारणा। मैंने आपको कल भी पूर्व अवधारणा के बारे में एक शब्द होता है पूर्वाग्रह, एक शब्द एक होता है पूर्व, कल मैंने आपको पूर्वाग्रह के बारे में बताया था। एक शब्द होता है पूर्वाग्रह और एक शब्द होता है पूर्व अवधारणा। पूर्व अवधारणा, दोनों चीजों के बारे में मैंने कल पिछले दिन पूर्वाग्रह का मतलब समझा दिया था। पूर्वाग्रह का मतलब ये होता है कि हम किसी के बारे में एक थिंकिंग बना लें और वो थिंकिंग क्या हो, नेगेटिव हो, इसे कहते हैं पूर्वाग्रह। यानी पहले से किसी से चिढ़ मच जाए हमको, चिढ़ नहीं किसी से नहीं हो जाती, दो सहेलियों में एक दूसरे से चिढ़ हो गई, पूर्वाग्रह। हम मिले नहीं कभी, लेकिन आपने मेरे बारे में वैसे ही आइडिया लगा दिया कि dr lokesh bali है ना, ज्यादा नेता बंदा है, थोड़ा सा अच्छा आदमी नहीं है, जबकि मुझसे मिले नहीं हो, मुझसे पढ़े नहीं हो। इसे कहते हैं पूर्वाग्रह। एक शब्द होता है पूर्व अवधारणा। पूर्व अवधारणा जो शब्द होता है ना, इसमें भी यही होता है कि तुम किसी के बारे में पहले ही कुछ सोच लो, लेकिन ये क्या है, ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकता है। पूर्वाग्रह केवल नेगेटिव होता है, पूर्व अवधारणा यानी किसी के बारे में हमने पहले से कुछ धारण कर रखा है, लेकिन वो नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों हो सकता है। ऐसा नहीं कि यार हमको नेगेटिव ही सोचना है, तो इसको कहते हैं साथियों हम पूर्व अवधारणा। नोट करो कॉपी में, मेरा मुंह को मत ताड़ो ऐसे। पूर्वाग्रह का मतलब और पूर्व अवधारणा का मतलब नोट करो। कॉपी पेन इसलिए तो मंगवाए हैं प्रभु, क्योंकि बार बार ये ये, ये आएंगे आपके उसमें क्वेश्चंस में, आप समझ नहीं पाओगे पूर्व अवधारणा का मतलब पूर्वाग्रह का मतलब। लिखो, कर लिया, वेरी गुड। देखो इस प्रकार का Research में हमेशा एक चीज होती है कि जब भी हम ये इस प्रकार का आलोचनात्मक अनुसंधान करने जाते हैं, उसमें क्या रिजल्ट आएगा, नेगेटिव आएगा या पॉजिटिव आएगा, ऐसा कोई फिक्स नहीं होता है, या नहीं भी आएगा। यानी कि जैसे कि मान लो हम इसमें कुछ अनुसंधान कर रहे हैं, तो क्या है, इस प्रकार का अनुसंधान पूर्व अवधारणाओं पर आधारित होता है, पहले से सोची गई बातों पर आधारित होता है, जहां अनुसंधानकर्ता यह विचार करता है कि यदि यह अनुसंधान किया जाए तो कुछ विशेष ज्ञान की प्राप्ति होगी या कुछ नए तथ्य प्रकाश में आएंगे। जैसे कि मान लो आपने आ, इस ये मेरे पीएचडी का थीसिस है, रुको एक सेकंड समझाता हूं ताकि और बेहतर तरीके से समझ पाओ। मान लो ये मेरा पीएचडी का थीसिस है, इधर देखिए ये मेरा पीएचडी का थीसिस है। मान लो मैंने इसको एक्स वाई जेड के नाम से मैंने इसको इस पर थीसिस करके इसमें लिख दिया अंदर। मान लो मैंने इसमें एक टॉपिक लिया और उस टॉपिक को मैंने इसके अंदर लिख दिया। अब आप गए और आपने फिर इसके पन्नों को खोल कर देखा और देखा कि यार क्या मैं इसके ऊपर और शोध करूं, ये व्यक्ति जहां जहां घूमा है मैं वहां वहां जाऊं और क्या मैं इस चीज का पता लगाऊं कि इसने जो लिखा है वो सही लिखा है या गलत लिखा है।
जैसे मेरा मान लो ये थीसिस मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता पर आधारित है, मान लेते हैं ऐसा, तो मैं क्या किया कि मैं इसको मोहनजोदड़ो हड़प्पा संस्कृति में जाकर मैंने इसको लिखा, लेकिन आप लोगों ने ये सोचा कि यार ये व्यक्ति ने जो थीसिस लिखा है ना शायद उतना अच्छा नहीं लिखा, पूरा उदाहरण बना लिया आपने पहले से ही, और अब आप कहोगे यार मैं भी इस पर काम करूंगा, तो आप मोहनजोदड़ो हड़प्पा जाओगे, खुदाई की जगह पर जाओगे और इसको भी देख, देखते रहोगे कि क्या इसने कुछ चीजें मिस की हैं, क्या इस चीज ने कुछ मिस नहीं की। इसमें रिस्क होता है, ऐसा भी हो सकता है कि इसने कुछ चीजें मिक्स की हो या फिर आपकी मेहनत वैसे ही चली जाए, इसने जो काम किया हो वो काम बिल्कुल राइट हो, ऐसा भी साथियों हो सकता है। इसको कहते हैं आलोचनात्मक अनुसंधान। क्या ये बात समझ लगी आपको? क्या ये बात समझ लगी जो मैंने आपको समझाना चाहा? इसमें क्या है कि मैंने कोई पीएचडी का, मैंने कोई पीएचडी की कोई टॉपिक पर, आप लोगों को लगा कि यार ये, ये काल का छोरा ये पीएचडी कर सकेगा, जरूर इसने ना कुछ ना कुछ खराब किया होगा, मैं और चीज ढूंढूंगा। तो ढूंढने जब जाएगा ना, या तो वो ढूंढ पाएगा, अनिश्चितता होती है, फिक्स नहीं होता है, या फिर वो ये ढूंढ पाएगा कि जो फलाने ने लिखा है ना वो एकदम सही लिखा है, तो वो खाली हाथ बैठा रहेगा। इस प्रकार के अनुसंधान को आलोचनात्मक अनुसंधान कहा जाता है। मैं भाई रोज क्लास लेता हूं, मैं कैसे समझाऊं आप लोगों को, लिख देता हूं, चलो यहां पर लिख देता हूं डेली क्लास 9 पीएम लिख दिया, ये लो डेली क्लास 9 पीएम लिख दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब फिर से हम एक बार अनुसंधानों को पढ़ लेते हैं कि हमने कितने अनुसंधान पढ़े हैं और कितने अनुसंधानों को फिर से हम यहां पर समझने की चेष्टा करते हैं। एक बार रुको, ये 9 पीएम की वजह से मुड़ गया है। हमने सबसे पहले मूलभूत अनुसंधान समझ लिया, हमने अप्लाइड Research व्यवहारिक अनुसंधान समझ लिया, हमने सर्वेक्षण अनुसंधान समझ लिया, हमने प्रविधि अनुसंधान समझ लिया, हमने अप्लाइड Research समझ लिया, हमने आलोचनात्मक Research यहां पर साथियों समझ लिया है। हमने क्या क्या समझ लिया है यहां पर, आलोचनात्मक Research भी हमने समझ लिया है। अब यहां पर साथियों अब आगे पढ़ेंगे अनुसंधान के उद्देश्य क्या है। ये चारों जो Research है ना साथियों, किसके द्वारा दिए गए? एडवर्ड और केन ब्राट का वर्गीकरण है ये। ये चार जो Research हमने पढ़े ना, वो एडवर्ड और कॉन बैंक का वर्गीकरण है। लेकिन ये इतने महत्वपूर्ण नहीं है, इनके वर्गीकरण में चार आते हैं महत्वपूर्ण, वो मैंने आपको आगे समझा दिया है। एक अगला वर्गीकरण समझेंगे, उस वर्गीकरण में हम कुछ अलग प्रकार के, अ, Research को समझने का प्रयास करेंगे।
ठीक है, ये चार प्रकार के Research होते हैं। आइए अब हम पढ़ेंगे साथियों यहां पर अनुसंधान के उद्देश्य क्या है। भाई सुनो, क्या आपको सभी प्रकार के टाइप ऑफ Research समझ लग गए हैं? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या आपको सभी प्रकार के Research समझ लग गए हैं? मूलभूत सब समझ लग गए हैं आपको? टाइप ऑफ Research समझ लग गया है क्या? मैं कमेंट्स में पूछना चाहता हूं आप लोगों से। एक भी दोस्त छूटा, जेआरएफ संकल्प टूटा, एक भी ऐसा नहीं होना चाहिए जिसको समझ ना लगे। मैं आगे तभी बढ़ूंगा। सबको समझ लग गया है? कितने लोग करना चाहते हैं पीएचडी? लोग बार बार कमेंट्स करके कह रहे हैं आएगा नहीं। वेरी गुड। कितने लोग पीएचडी करना चाहते हैं? मजा आ गया। तो आप लोग पीएचडी करके रहोगे, मेरा वादा है आप लोगों से। मैं आपकी हेल्प करूंगा पूरी पूरी। चिंता क्यों करते हो आप लोग? आप तो क्या करो, इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम पर अपने नाम के आगे डॉक्टर वॉक्टर लगाकर यूआरएल फिक्स कर लो। आप एक बार फिर से पॉजिटिविटी आएगी। मेरा नाम है dr lokesh bali, doctor L O K E S H B A L I. और आपका नाम क्या है? आप में से प्रत्येक लोग इस क्लास को देख रहे हैं, वो अपने नाम के आगे डॉक्टर लगाकर लिखिए, ताकि आप फील कर पाओ कि जब आपके नाम के आगे डॉक्टर लगाए गए तब कैसा लिखा जाएगा नाम। जैसे अगर मैं कोई मुझसे कहता मेरा नाम मेरा नाम डॉक्टर लोकेश, लोकेश बाली, लेकिन जब डॉक्टर लगता है तो फील आता है ना, वजन आता है ना। सब लोग कमेंट्स करो, अपना नाम के आगे डॉक्टर लिखो, सब लोग लिखो डॉक्टर अपने नाम के आगे, पूरे जितने लोग बाद में देख रहे हैं वो भी लिखो, सबके सब। क्या बात है, मैं नाम पढ़ देता हूं आप लोगों के, वजन देखो, वजन नाम में। Okay, doctor Neha, Pooja, doctor Kajal Maurya, doctor Devika, doctor Maurya, doctor Rakesh Kumar, doctor Neha, doctor Kirti, doctor Mohan, doctor Preeti, doctor Dolly, oh my god, doctor Lokesh Bali, doctor doctor, वाह क्या बात है, गर्दा गर्दा गर्दा। मेरी दुआ है दिल से, आज की इस वीडियो को याद रखना, आज से कुछ साल बाद में बड़े गर्व से इस शब्द को आप अपने नाम के आगे लिखोगे। ये मेरा एक, एक आप जिस भी रूप में मुझे देखते हो, चाहे एक दोस्त के रूप में देखते हो मुझे, चाहे बड़े भाई के रूप में देखते हो मुझे, या एक टीचर के रूप में देखते हो मुझे, आप जिस भी रूप में देखते हो, मेरी दिल से दुआ भी है, आशीर्वाद भी है और सहयोग भी रहेगा। ऐसा नहीं कि केवल दुआ और आशीर्वाद से काम कर दूं ना, पूरा सहयोग भी रहेगा कि जो आज आपने प्रण लिया है कमेंट्स में वो मैं पूरा करवाऊंगा। ये मेरा वादा है आप लोगों। चिंता ना करें, आप डेली आ जाया करो क्लास में, आप पूरा हो जाएगा ये वादा आपका, आप जिस भी रूप में मुझे देखते हो। बड़ा अच्छा लग रहा है सीरियसली, मुझे कमेंट देकर बड़ा अच्छा लग रहा है, क्या बात है। आइए साथियों, और अब हम अगले टॉपिक पर जंप करते हैं और वो है साथियों ऑब्जेक्टिव ऑफ Research, यानी Research के उद्देश्य क्या है, क्यों किया जाता है Research, Research के क्या-क्या उद्देश्य होते हैं, इन चीज को समझते हैं। ये हर टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है, type of Research, objective of Research, इस और अभी तो Research की प्रविधि भी आने वाली है, Research की प्रविधि भी आने वाली है, विधियां। कोई भी अनुसंधान कार्य उद्देश्यहीन नहीं होता। ये मैं हमेशा से कहता आया हूं कि बिना किसी उद्देश्य के, बिना किसी ध्येय के कभी भी कोई Research नहीं किया जाता। कोई भी अनुसंधान उद्देश्यहीन नहीं होता। शोध की परिकल्पना या शोध का प्रस्तावना, परिकल्पना किसे कहते हैं, आज मैं आपको इन परियों की कल्पना को समझा ही देता हूं। कितने लोग परिकल्पना का मतलब जानते हैं? आप में से कितने लोग परिकल्पना का मतलब जानते हैं बताओ? आप में से परिकल्पना का मतलब कितने लोग जानते हैं? लिखो परिकल्पना, लिखो, कॉपी पेन में लिखा लो। बिंदु नंबर एक कि कोई भी अनुसंधान उद्देश्यहीन नहीं होता, यानी उद्देश्य हमेशा रहता है। अब लिखो परिकल्पना, हेडिंग लिखो परिकल्पना और नीचे दो लाइन खींचो, लिखो परिकल्पना लिखो और नीचे दो लाइन खींचो। अंग्रेजी में लिखो H Y P O T H E S I S, hypothesis, E S I S, ये लिखो P Y H Y P O T H E S I S, hypothesis लिखो। परिकल्पना हाइपोथीसिस किसे कहते हैं?
किसी भी कार्य से करने से पूर्व, लिखते जाओ, किसी भी शोध कार्य करने से पूर्व, लिखना शुरू करो, लिखा, किसी भी शोध कार्य से करने से पूर्व उस शोध से संबंधित बनाई गई रूपरेखा को हाइपोथेसिस कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए इस चीज को समझने का प्रयास करो। जैसे आप लोगों को जेआरएफ करना है, आपको क्या करना है, आपको करना है जेआरएफ। ये आपका लक्ष्य है, है ना, ये आपका क्या है, शोध है एक तरीके का। ये शोध है कि मुझे क्या करना है, जेआरएफ करना है। जेआरएफ करने से पहले सबसे पहले आपने सिलेबस को देखा, फिर बुक देखी, फिर आपने कोई क्लासेज ज्वाइन की और पढ़ने का नियम बनाया। ये जो जितने भी एफर्ट्स आपने लगाए ना, इनको ही कहते हैं हाइपोथेसिस या परिकल्पना, परियों की कल्पना। क्या कहते हैं इनको? परिकल्पना कहते हैं। जैसे कि मान लो कि हमको तो डीयू, जेएनयू, बीएचयू ऐसी बड़े विश्वविद्यालय से पीएचडी करनी है। आपके मन में क्या चल रहा है कि मुझे डीयू, जेएनयू, बीएचयू से पीएचडी करनी है, बड़ी विश्वविद्यालय से। तो आप बैठे बैठे मन में, यार मुझे पचास हजार फेलोशिप मिला करेगी, मैं जाते ही स्कूटी खरीदूंगी, जाते ही मैं क्या करूंगी, स्कूटी खरीदूंगी और अपने दोस्तों को बैठाकर स्कूटी पर भगाया घुमाऊंगी। लड़कों के दिमाग में आ रहा है मैं जाते बुलेट खरीदूं और बुलेट में सीट लंबी लगवा लूंगा ताकि मैं चार पांच महिला मित्रों को एक साथ बिठा सकूं। आप ऐसे ख्यालों में जा रहे हो, ये ख्याल क्या है, हाइपोथेसिस है, यानी परियों की कल्पना, परिकल्पना। किसी भी शोध कार्य से करने से पूर्व उस शोध कार्य के बारे में बनाई गई रूपरेखा, की गई प्लानिंग, ये सब चीजें हाइपोथेसिस में आती हैं। क्या आती हैं ये सारी चीजें? हाइपोथेसिस में आती हैं। इसको कहते हैं परिकल्पना। तो कोई भी अनुसंधान कार्य उद्देश्यहीन, लिख लिया ना सब, उद्देश्यहीन नहीं होता। शोध की परिकल्पना या प्रस्ताव के साथ ही उसका उद्देश्य भी तय हो जाता है। जी हाँ साथियों, जैसे ही हम परिकल्पना बनाते हैं, किसी का प्रारूप या रूपरेखा तय करते हैं, हमको पता, हमको क्या हो जाता है, हमको उसके बारे में ये पता लग जाता है कि उसका उद्देश्य क्या है, हम क्या करने जा रहे हैं। अनुसंधानकर्ता द्वारा एक निश्चित निष्कर्ष की खोज उद्देश्य का मूल है और उद्देश्य नए निष्कर्ष तक पहुंच करने के लिए प्रेरक का काम करता है।
देखो एक बात यहां पर आप बेहतर तरीके से समझते हुए चलिए, क्या है कि जब भी हम कोई उद्देश्य लेते हैं, जब भी हम कोई शोध कार्य करते हैं, शोध कार्य जैसे ही करेंगे हम साथियों वहां पर एक परिकल्पना बनाएंगे, हाइपोथीसिस बनाएंगे, और जैसे ही मान लो हमने हाइपोथीसिस या प्रस्तावना बना ली, हमारे पास फिक्स हो जाएगा कि हमको क्या काम करना है, और वही साथियों उद्देश्य होता है, मूल उद्देश्य होता है। अब मैं आपके थोड़े से कमेंट्स ले लेता हूं और फिर हम क्लास को आगे बढ़ाएंगे। आप इसे कह रहे हैं कि पहले से सोचा हुआ जो उसमें वैज्ञानिक तरीके से सही या गलत साबित करना ही परिकल्पना कहलाता है। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सही और गलत साबित करना है, क्योंकि शोध कभी भी किसी चीज को सही और किसी चीज को गलत साबित करने के लिए नहीं होता है। शोध अपनी एक परि अपनी एक स्तंभ स्थापित करने के लिए होता है, क्योंकि शोध हम करेंगे तो इनोवेशन होगा कि उससे पहले ना तो हुआ, इससे पहले कभी नहीं हुआ। शोध क्या है? अगर कोई चीज हो चुकी तो वो दोबारा तो शोध हो नहीं सकती ना। शोध तो वो है ना कि जो पहले कभी हुआ ही ना हो, इनोवेशन है वो तो एक तरीके से। तो गलत और सही करने का ये मुद्दा ही नहीं है। हाइपोथीसिस को आप आसान भाषा में इस प्रकार से समझ सकते हो कि किसी शोध कार्य को करने से पूर्व उस शोध से जुड़ी हुई जितनी भी रूपरेखा जो हम बनाते हैं, जिसमें रिव्यू ऑफ लिटरेचर आता है। अगर मैं टेक्निकल लैंग्वेज में जाना चाहूं, जो मैं आपको आगे जब मैं हाइपोथीसिस वाला चैप्टर पढ़ाऊंगा तब मैं ये समझाऊंगा। हाइपोथीसिस के अंदर ही हम रिव्यू ऑफ लिटरेचर रखेंगे। अब आप ये कहोगे सर रिव्यू ऑफ लिटरेचर क्या होता है? रिव्यू ऑफ लिटरेचर का मतलब ये होता है कि मान लो कि मैंने इस इस वाली को, इसको इस वाले टॉपिक पर काम किया है, इस टॉपिक पर पहले कितने लोगों ने काम किया है, उसी को रिव्यू ऑफ लिटरेचर कहते हैं। तो ये सब चीजें हाइपोथीसिस के अंतर्गत आती हैं, ना कि सही और गलत की हम भावना लेकर चलेंगे। बट ये टेक्निकल टर्म है। अभी जब मैं आपको पूरा टॉपिक पढ़ाऊंगा हाइपोथीसिस का, जब मैं इसके बारे में समझाऊंगा, अभी मैंने आपको मोटा मोटा आइडिया हाइपोथीसिस के बारे में दे दिया है, ठीक है। अब मैं आपके कमेंट देख लेता हूं, अब और क्या क्या कह रहे हैं आप लोग। वीडियो को लाइक कर दिया क्या आपने ईमानदारी से? मैं वीडियो को लाइक देखने वाला हूं, और मेरे देखने से पहले अगर सब लोगों ने लाइक नहीं किया ना, तो फिर आपकी जेआरएफ खतरे में है, देख लेना। मैं बस अब देखने ही जा रहा हूं, रिफ्रेश कर रहा हूं और अब देख रहा हूं। 400 लाइक हुए हैं, 335 लोग लाइव देख रहे हैं। सब लोग लाइक करो पहले, चलो।
मेहरबान सिंह, अप्रत्यक्ष तथ्यों के बारे में शिक्षित अनुमान को ही उपकल्पना या हाइपोथेसिस, परिकल्पना कहा जाता है। गूगल से कोई भी कॉपी पेस्ट नहीं करेगा। हमारी क्लास व्यवहारिक क्लास है, हमारी क्लास में सिखा मैं रहा हूं आप लोगों को, सीखना आपका काम। कमेंट्स करके स्टूडेंट को सिखाने का काम मत करो, क्योंकि आपका कोई लाभ नहीं होने वाला इस क्लास में। अगर मान लो ऑफलाइन क्लास होती है ना, ऑफलाइन, तो अगर आप कोई मैं सवाल करता, गुरुजी मुझसे आता है, मुझे आता है, मुझे आता है, तो आपको लगता है कि यार बगल वाला या बगल वाली मुझसे इंप्रेस हो जाएगी, बगल वाला इंप्रेस हो जाएगा, बगल वाली इंप्रेस हो जाएगी, थोड़ा फायदा भी हो जाए। अब इसमें तो कोई बिहार से देख रहा है, कोई बंगाल से देख रहा है, कोई तमिलनाडु से देख रहा है, कोई राजस्थान से देख रहा है, भाई कोई भला नहीं होने वाला यहाँ पर। तो ऐसे ऐसे हाथ करने की जरूरत नहीं है। आप वो समझो जो आप लंबे समय तक याद रख सको। ये जैसे इस प्रकार के डिफिकल्ट जो लैंग्वेज है गूगल से कॉपी पेस्ट वाली, इनको मत समझो आप। इसको आप आज पढ़ोगे कल भूल जाओगे। आप वो चीज समझो जो किसी चीज को लंबे समय तक याद रख सके। इस प्रकार के सरल शब्दों में समझो। अगर मैं इसको कठिन शब्दों में समझाना चाहूं तो हाइपोथेसिस को मैं अलग तरीके से समझा दूंगा, दुनिया भर के टर्म डाल दूं उसके अंदर, रिव्यू ऑफ लिटरेचर, ये वो ये, ऐसा नहीं। हमको क्या करना है, हमको कठिन चीज को सरल तरीके से समझना है, राइट, ताकि हम लंबे समय तक किसी चीज को याद रख सकें। तो यहां पर आप लोगों का कोई फायदा होने वाला नहीं है, लंबे समय तक हमको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अनुसंधान के उद्देश्य हम लोग लिखते हैं। अगला पॉइंट लिखो कॉपी में, विज्ञान पर आधारित वस्तु परक होना है, ऑब्जेक्टिव चीजें होनी चाहिए, विज्ञान पर आधारित। मैंने आपको पहली ही क्लास में पहले दिन ही वैज्ञानिक तरीका समझा दिया था कि वैज्ञानिक तरीका किसे कहते हैं। ऐसा कोई कार्य जो तथ्यों के साथ, आंकड़ों के साथ स्टेप बाय स्टेप यानी क्रमिक रूप से किया जाए और निरंतर किया जाए, उसी को क्या कहते हैं, वैज्ञानिक कार्य कहते हैं। तो उस वैज्ञानिक कार्य के साथ साथ इसमें क्या होती है, ऑब्जेक्टिविटी भी होती है। क्या होती है, ऑब्जेक्टिविटी होती है। नोट कर लिया? अगली पंक्ति नोट करो, दो चरों के मध्य कार्य कारण संबंध यानी कैजुअल रिलेशन को समझाना और परीक्षण करना, ये सबसे बड़ी समझ, सबसे बड़ी बात है। दो चर, किसी भी चीज के दो स्तंभों का रिश्ता समझाना, यानी एक चीज को दूसरी चीज से लिंक करना कि अगर इस चीज का महत्व यह है और इस चीज का महत्व यह है और ये दोनों चीज इस तरीके से लिंक है। ये भी Research में होना बहुत जरूरी है। इसी को कहते हैं उपसंहार। अगर आप हिंदी में देखना चाहोगे, एक शब्द आता है उपसंहार। जब आपने कभी निबंध लिखे होंगे, नाटक लिखे होंगे स्कूल में, तब एक शब्द आया करता था उपसंहार। उपसंहार में हम क्या करते थे कि जो कुछ हमने लिखा है ना उसको जोड़ने का प्रयास करते थे, समराइज करने का प्रयास करते थे। तो Research भी क्या होता है कि जितनी भी चीजें हमने लिखी है ना, उनको क्या करते हैं हम यहां पर, उनको यहां पर उनका संबंध एक दूसरे के साथ दर्शाने का कार्य करते हैं। लिख लिया? लिख लिया? ओके ग्रेट। अगला बिंदु चलिए, किसी घटना के साथ सह संबंध की जानकारी, यह बहुत जरूरी है। सह संबंध की जानकारी बहुत जरूरी है अगर कोई नया डेटा हम लाते हैं तो। व्यवस्थित प्रबल सिद्धांतों का निर्माण करना, बिना सिद्धांत के Research नहीं होता है। अगर आप सिद्धांत पर चलोगे तभी आप Research को कर पाओगे, अन्यथा आप Research को कर ही नहीं पाओगे। मान लो कि आपने कोई विधि चुनी, आगे मैं आपको विधि समझाने वाला हूं, आगे आपको मैं Research की विधि समझाने वाला हूं। Research की क्या समझाने वाला हूं? विधियां। इसकी बहुत सारी विधि हैं, ऐतिहासिक विधि, राजनीतिक विधि, ऐसे बहुत सारी विधि आएंगी आगे। अगर हमने जो विधि को चुना है ना, हमको उसी विधि और उसी मेथड के साथ आगे बढ़ते रहना है। वैज्ञानिक कार्य विधि के उपयोग द्वारा प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करना। देखो हमारा Research का काम क्या है, जो प्रश्न है उनके उत्तर देना, जो चीजें समस्या है उनका समाधान ढूंढना, ये Research का काम है। तो वैज्ञानिक कार्य विधि के उपयोग के द्वारा प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करना भी हमारे लिए जरूरी और कंपलसरी चीजों में से एक है। अब देख लेते हैं आप लोगों के क्या-क्या सवाल आगे हैं, फिर हम अगले टॉपिक पर बढ़ेंगे। अच्छा, एक लो, एक बात और बता दो मुझे, मैं एक बार कमेंट देख लेता हूं, कोई ढंग का कमेंट होगा तो उसका मैं जवाब देता हूं। कौन सी बुक खरीदें सर? सुनीता, सुनीता मार्केट में बहुत सारी गाइड है, आप अपने अनुसार कोई भी खरीद लो, और अगर मुझसे पूछो तो मैं कोई भी किताब खरीदने की सलाह नहीं देता हूं। कारण क्या है कि बहुत सारी किताबों में दुनिया भर की त्रुटियां हैं, गलतियां हैं, और उससे आप गलत रीड कर लोगी। और क्या होता है कि छोटी सी गाइड ना आपको हर चीज नहीं दे सकती, और आप किताब खरीद भी लोगी, गाइड खरीद भी लोगी, मैथ, रीजनिंग, DI, ये चीज आपको समझ ही नहीं आएंगी। अब उदाहरण के रूप में जो मैं आपको आज का टॉपिक पढ़ा रहा हूं, एक एक चीज को एक्सप्लेन कर रहा हूं, तो आपको ये लंबे समय तक याद रहेगा। किताब में आप एक सेकंड में पढ़कर पन्ना पलट दोगी, आप भूल जाओगी। तो मेरी सलाह है कि आप किसी शिक्षक के निर्देशन में पढ़ाई करें। बुक्स इतनी बेहतर मार्केट में अवेलेबल नहीं है, हैं वो त्रुटियों से भरी हुई है। मेरे पास सारी किताब है, सारी। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखें। सोनिया चौधरी कह रहे हैं सर थैंक यू कि आप हिंदी में पढ़ा रहे हैं। ओके भाई सोनिया, आप लोग कितने लोग, कितने लोगों को अच्छा लग रहा है कि मैं हिंदी में पढ़ा रहा हूं? मतलब आप लोग कितने लोग कितने खुश हैं कि मैं हिंदी में पढ़ा रहा हूं? क्योंकि मुझे पता है यूट्यूब पर या जितने भी बड़ी बड़ी संस्थाएं हैं वहां पर अगर सौ टीचर पढ़ा रहे हैं ना, सौ में से पिचानवे टीचर इंग्लिश मीडियम में पढ़ाते हैं, ये मैं जानता हूं। आप लोग कितना इस चीज को मानते हो कि यार ठीक है, इसका अच्छा कर रहे हैं आप? काफी खुश हैं, बहुत खुश हैं। <laughs> चलिए बहुत बढ़िया यार, अच्छी बात है। देखो आ, मेरी किताब मैं आपको बराबर नोट्स दे रहा हूं, इधर देखिए भाई, कोई भी किताब खरीदोगे ना पांच सात सौ से कम नहीं है। आई थिंक पांच सौ सात सौ की, पांच छह सौ की किताब मिलती है ना, कोई भी किताब खरीदोगे। तुम्हारे पास पांच सात सौ ज्यादा रुपए हैं क्या? ए भाई पांच सात सौ रुपए ज्यादा हैं? <laughs> मैं डेली नोट्स देता रहा हूं ना आपको, आप तो डेली नोट्स पढ़ लिया करो। मैं आपको डेली नोट्स दे रहा हूं, ऐसा तो है ही नहीं कि मैंने एक क्लास में नोट्स दे दिए, दो में नहीं दिए। मैंने हर क्लास के नोट्स दे दिए, बीच में नहीं दिए थे वो अब अपडेट कर दिए सारे, वो सारे डाल दिए क्लासों में, लिंक डाल दिए टेलीग्राम पर। तो भाई पाँच सात सौ रुपये खर्च मत करो अपने, इतना कर दो, पाँच सात सौ खर्च मत करो, इतना कर दो। गुरु दक्षिणा देनी है ना, गुरु दक्षिणा आपको देनी है तो वीडियो को डेली लाइक कर दिया करो ईमानदारी से, है ना, ईमानदारी से। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दिया करो और शेयर कर दिया करो वीडियो के लिंक को, डेली लिंक शेयर कर दिया करो, क्योंकि मैं दिन में ही दिन में लिंक बना देता हूं। जैसे कि क्लास होती है रात को नौ बजे, मैं लिंक बना देता हूं पहले ही, टेलीग्राम चैनल पर पहले ही डाल देता हूं। उस लिंक को अपने स्टेटस पर लगा लो या व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो, टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दो, शेयर कर दिया करो, मेरे लिए इतना काफी है, मेरे लिए इतना काफी है। ये नियम बना लो आप, जो व्यक्ति नियम बनाएगा ना, जो ये नियम बनाएगा कि डेली हम लिंक को शेयर भी करेंगे और डेली हम लोग वो भी करेंगे, ये नियम बना लेगा तो उसका बेड़ा पार हो जाएगा, आप चिंता ना करें।
अब चलिए साथियों और बताइए, और पढ़ने का मन है या फिर यहीं स्टॉप कर दें? बोलो। वैसे हम एक घंटे क्लास लेते हैं डेली, अगर आपका और पढ़ने का मन है तो और पढ़ा दो एक आगे यूनिट। आप लोग कहोगे सर पढ़ने का मन है तो आगे पढ़ाऊंगा, वैसे दस बज गए, एक घंटा हो गया पूरा, पर आप कहोगे तो आगे पढ़ा दूंगा एक, एक चैप्टर और। मजा आ रहा है तो पढ़ाओ। मैं तो नहा धो के क्लास लेता हूं भाई, मैं तो एकदम फ्रेश माइंड रिलैक्स माइंड से शाम के टाइम से क्लास से पहले नहाता हूं, बढ़िया अच्छी तरीके से, माइंड ठंडा होता है, बढ़िया तरीके से पढ़ता हूं। और आप भी कोशिश करो नौ बजे से पहले नहा लिया करो शाम के टाइम, ताकि माइंड फ्रेश हो जाए और अच्छे से क्लास देखा करो। सर सिक्स क्लास एक्चुअली है उसमें, बट मैंने वो क्रमांक गलत लिख दिया था बेटा, वो क्रमांक गलत लिख दिया वहां पर, सारी क्लास Playlist में है। अब सर खाना खाने जा रहे हैं सर। सर हम सात बजे ही नहा लेते हैं। अरे सुबह के सात बजे नहीं भाई, शाम को ही कह रहा हूं मैं, दोनों टाइम नहा लिया करो, मैं ही कह रहा हूँ। गर्मियों के टाइम पर हो सके तो दोनों टाइम नहाया करो। मॉर्निंग में तो मैं भी जगते ही नहाता हूँ, शाम की बात कर रहा हूँ। क्लास से पहले नहा धोकर देखा करो क्लास को। चलो और पढ़ा देते हैं ना, एग्जाम नजदीक है और पढ़ा देते हैं। अगला है साथियों, अनुसंधान का महत्व क्या है, इंपॉर्टेंट ऑफ Research. Research का महत्व क्या है, क्यों Research किया जाता है, क्या जरूरत है Research करने की। आइए इस चीज को समझने का प्रयास करते हैं। वैश्वीकरण का मतलब लिखिए कॉपी में, वैश्वीकरण। कितने लोग वैश्वीकरण का मतलब जानते हैं, कमेंट्स करके बताइए मुझे। आप में से कितने लोग वैश्वीकरण का मतलब जानते हैं? ग्लोबलाइजेशन अंग्रेजी में कहते हैं इसको, इसको अंग्रेजी में कहते हैं ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण, ग्लोबलाइजेशन, ग्लोबल गांव भी कह सकते हैं। ग्लोबलाइजेशन या वैश्वीकरण का मतलब है कि हम कोई भी, आजकल जितना भी पूरा विश्व है अलग-अलग देशों में बटा हुआ है। आज के जमाने में हम किसी भी देश में जा सकते हैं, किसी भी देश में आ सकते हैं, हम किसी भी देश से कोई भी चीज मंगा सकते हैं या किसी भी देश में कोई चीज को भेज सकते हैं। यानी कि ये कह सकते हैं ग्लोबल गांव है, एक प्रकार गांव है जहां पर हम कहीं भी आ जा सकते हैं। आज के संदर्भ में देखा जाए तो इसी को वैश्वीकरण कहते हैं। यानी आज अगर दूसरे देश में कोई घटना घटित हो रही है तो इसका इंपैक्ट यहां पर आता है। जैसे रूस रसिया यूक्रेन युद्ध का इंपैक्ट हमारे यहां तक है, राइट। अगर अमेरिका में कोई घटना घटित हो तो उसका इंपैक्ट यहां पर आएगा। तो ये सारी चीजें जुड़ी हुई चीजें हैं, इसी को ही क्या कहते हैं, वैश्वीकरण कहते हैं।
वैश्वीकरण के दौर में उच्च शिक्षा की सहज उपलब्धता। अब देखो वैश्वीकरण का दौर देखिए कि आज के दौर पर आप घर बैठे हुए ही किसी और देश के विश्वविद्यालय से डिग्री प्राप्त कर सकते हैं, ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हैं आज के टाइम पर। यानी कि हर चीज हमारी रीच में है। वर्त-, वैश्वीकरण के वर्तमान दौर में उच्च शिक्षा की सहज उपलब्धता तथा शिक्षण संस्थानों को शोध से अनिवार्य रूप से जोड़ने की नीति ने शोध के महत्व को बढ़ा दिया है, जो महत्व साथियों निम्नलिखित रूप से है। आइए इसको हम देख लेते हैं। वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक कर दो और dr lokesh bali Telegram channel है उसको जरूर से ज्वाइन करो। मानव समाज को नवीन ज्ञान, मा-, माफ करना ज्ञान है ये, टाइपिंग एरर। मानव समाज को नवीन का मतलब होता है नया, लिखते जाइए। मानव समाज का मतलब आप न-, नवीन ज्ञान और गति प्रदान करना। शोध का क्या काम है कि मानव समाज को नवीन ज्ञान और गति प्राप्त करना। जैसे ये मोबाइल फोन दे दिया, एक उदाहरण, ये हमने इससे गति प्राप्त हुई है। आप देखो मोबाइल फोन में क्लास देख रहे हो इस समय, इसी मोबाइल फोन से मैं डायरेक्ट अमेज़न से कुछ भी ऑर्डर कर सकता हूं, इसी मोबाइल फोन से मैं कॉल कर सकता हूं, इसी मोबाइल फोन से ओला, ओला उबेर बुक कर सकता हूं, इसी मोबाइल से मैं, मतलब हर चीज आसान बना दिया इस मोबाइल ने। हर चीज यहां पर हम देख सकते हैं। इसका काम क्या है? समाज को नवीन ज्ञान, नया ज्ञान देना और गति प्रदान देना। इससे क्या है कि हर काम तेजी से हो रहा है शोध से। जीवन के उद्देश्य की प्राप्ति का सरल उपाय देना। क्या उद्देश्य है बच्चों तुम्हारे जीवन का? अब आप कहोगे, हम आप लोग बताओ कि आपके जीवन का उद्देश्य क्या है। अभी आपके जीवन का उद्देश्य क्या है? जो अभी वर्तमान में क्लास देख रहा है वो भी, और जो रिकॉर्डेड फॉर्म में बाद में देख रहा है वो भी, कमेंट्स करके बताओ कि आपका क्या है जीवन का, क्या है आपके जीवन का वो क्या कहते हैं, उद्देश्य क्या है। कमेंट्स का वेट कर रहा हूं। कोई लोग कह रहे हैं कि प्रोफेसर बनना, कोई लोग कह रहे हैं कि डॉक्टरेट बनना, कोई लोग कह रहे हैं जेआरएफ करना। पर देखो, अगर आपका पीएचडी करना उद्देश्य है, अगर आपका प्रोफेसर बनना उद्देश्य है, अगर आपका जेआरएफ करना उद्देश्य है, तो इन उद्देश्यों को क्या कर रहा है, ये आसान बना रहा है। क्या बना रहा है? शोध आसान बना रहा है, क्योंकि आपके फोन में एक मोबाइल नाम की चीज का शोध हो गया, इंटरनेट का शोध हो गया, है ना, डेटा का शोध, शोध हो गया। इससे क्या कि आपकी ये चीज आसान बन जाएंगी, आप आसानी से पढ़ पा रहे हो और ये चीज आपके लिए आसान हो जाएंगी। यानी ज्ञान के ज्ञान के विकास में सहायक हैं और उद्देश्य प्राप्ति में भी ये सहायक हैं, और सत्य ज्ञान की खोज भी ये आसानी से प्राप्त करवा देता है। क्या साथियों? सत्य ज्ञान की खोज भी आसानी से प्राप्त करवा देता है। आइए अगली चीज, प्रशासनिक व्यवस्था के सफल संचालन में शोध सहायक होता है। रूढ़िगत विचार का मतलब होता है जो चली आ रही परंपरा है ना, जो चली आ रही परंपरा है उनको रूढ़ियां कहते हैं। जैसे गांव में धारणा है, गांव में लोग धारणा है कि लड़कियों की जल्दी शादी कर दो, ये रूढ़िगत विचार है। बेटी पराई होती है, ये रूढ़िगत विचार है। आज की जनरेशन शोध के आधार पर इनको तोड़ रहे हैं। लड़कियां देश विदेश में अपना परचम लहरा रही हैं, पदक जीत रही हैं और बहुत आगे बढ़ रही हैं, मेरिट में आ रही हैं, लड़कों से कहीं आगे हैं आज के जमाने में। तो ये रूढ़ियां टूट रही हैं, मिथक टूट रहे हैं। तो रूढ़िगत विचारों और व्यवहारों में सुधार का काम करता है शोध। शिक्षक अध्यापक अनुसंधान के माध्यम से सैद्धांतिक और व्यवहारिक समस्याओं का समाधान कर पा रहा है। मैंने आपको सैद्धांतिक का मतलब भी समझा दिया और व्यवहारिक का मतलब भी पहले समझा दिया है। अनुसंधान से मूल प्रवृत्ति की संतुष्टि होती है। एक्चुअली मूल में क्या होता है, तल में क्या होता है, ये चीज की समझ होती है। व्यक्तित्व का बौद्धिक विकास होता है जो आप और हम लोग एक दूसरे से पढ़कर सीख रहे हैं। और पूर्वाग्रह यानी पहले से किसी के बारे में नेगेटिव धारणा बना रखी है, उनके बारे में भी उनका निदान होता है, हम उनसे भी हमको छुटकारा प्राप्त हो जाता है। चलेगा और बताइए। तो इस प्रकार से आज हमने बहुत सारी चीजों को कवर कर लिया। आज की क्लास हमारी रीढ़ की हड्डी क्लास थी। अभी और भी समझाने वाला हूं और पढ़ाने वाला हूं, रुक जाओ। आज हमने क्या क्या पढ़ लिया है? आज हमने पढ़ लिया शोध अनुसंधान के प्रकार क्या है, मूलभूत अनुसंधान को समझ लिया, व्यवहारिक अनुसंधान को समझ लिया। लिखते जाओ, समझ गए क्या? लिखते जाओ, समझ गए हो तो, और नहीं समझे हो तो मुझे कमेंट्स करो, मैं समझा देता हूं। मूलभूत अनुसंधान का मतलब समझ लिया, व्यवहारिक अनुसंधान का मतलब समझ लिया, इसके अलावा सर्वेक्षण अनुसंधान समझ लिया आज हमने, प्रविधि अनुसंधान समझ लिया आज हमने, व्यवहारिक अनुसंधान समझ लिया आज हमने, आलोचनात्मक अनुसंधान समझ लिया हमने आज, अनुसंधान के उद्देश्य समझ लिए क्या क्या होते हैं, ये बहुत सारे उद्देश्य समझ लिए, अनुसंधान का महत्व समझ लिया आज हमने कि क्या क्या अनुसंधान के महत्व होते हैं। अब नोट्स कहां से मिलेंगे? नोट्स मिलेंगे इस टेलीग्राम चैनल पर, यहां मिलेंगे आपको नोट्स। यहां पर आपको लगभग दस हजार के आसपास फॉलोवर्स हैं अभी वर्तमान में जितने वीडियो बना रहा हूं मैं। आप जब इस वीडियो को देख रहे हो तो ज्यादा भी हो सकते हैं। आप जाओ और इस टेलीग्राम चैनल को यहां पर एक बार dr lokesh bali के नाम से इसको ज्वाइन कर लो फटाफट से।
सर राधे की बात सुन लीजिए प्लीज, इंपॉर्टेंट है। क्या है भाई राधे? बेटा दोबारा करो ना, देखिए राधे यार अब ढूंढना बड़ा मुश्किल हो जाएगा इतने कमेंट्स में। दोबारा लिखो यार राधे, ईमानदारी से कमेंट तो देख लो। देखो भाई मेरे तो एक भी कमेंट ना पढ़े सर ने, सुनील रावत। देखो यार मैं अगर कमेंट में उलझाओगे ना मुझे यहाँ पे तो क्लास में पढ़ नहीं पाओगे। एक बात सुनो ध्यान से, आप चाहते हो मैं आपके कमेंट ही कमेंट पढ़ूं, तो जब मैं कमेंट ही कमेंट रीड करूंगा ना तो फिर क्लास आगे ही नहीं बढ़ पाएगी। फिर आप कोई कहेगा कि सर आप तो पूरे दिन बात ही करते रहते हो। एक से एक शाणे आते हैं क्लास में, एक से एक शाणे आते हैं। तो मेरा फोकस क्लास की तरफ रहता है ना कि कमेंट्स की तरफ। राधे लिखो भाई, कमेंट्स लिखो अपना क्या है आपका। राधे कमेंट लिखो क्या है आपका। देखो मैं कमेंट्स पर ज्यादा ध्यान नहीं देता हूं, देखता रहता हूं, अच्छे कमेंट्स के रिप्लाई करता हूं। जब मैं लेकिन जब समझाने लगता हूं ना, जब मैं आपको पढ़ाता हूं ना, उस समय मैं कमेंट्स नहीं देखता हूं, क्योंकि मेरा फोकस रहता है कॉन्सेप्ट को समझाने का। अब आप उलझुल बात कर कर टीचर को उलझाते रहोगे तो काम आपका नहीं बनेगा। देखो राधा का कोई कमेंट्स आया ही नहीं बेटा, अब क्या करूं? ऐसे क्या लिख दिया? अरे आप बता दो देवताओं क्या लिख दिया ऐसा। आप लोग कह दो कि सर ये लिख दिया, आप बता दो क्या लिख दिया ऐसा कमेंट्स में, भाई मुझे नहीं दिखा तो बताइए बताइए। अब मैं आपके कमेंट्स देखूं, बताइए। ओके माहे सिंह कह रहे हैं मैं ऑनलाइन वीडियो में पॉजिटिव एनर्जी के साथ फेस टू फेस लर्निंग का एहसास होता है, ऑफलाइन वीडियो मन मर्जी पर डिपेंड करता है। बिल्कुल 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 सही कह रहे हैं आप। अरे पूछो क्वेश्चन पूछो ना बाबा।
होठों पर लिपस्टिक क्यों लगाते हैं, ये लिखा है। अरे ये आपके मोबाइल के डिस्प्ले का कमाल है भाई, ये मेरे यहाँ पर इतनी ज्यादा लाइट जल रही है ना चारों तरफ से, ये रेड वेड लाइट जल रही है यहाँ पर, मैं आपको कैसे दिखाऊं, तो इनका इंपैक्ट आता है भाई, है ना। लिपस्टिक क्यों लगाएंगे आप, कैसी बावड़ी बात करते हो भाई। ये सब लाइट्स का इंपैक्ट है, जो चारों तरफ जो लाइट लगी है ना, उससे ये चारों तरफ से लाइट का प्रभाव पड़ता है। और आपका जो मोबाइल के जो डिस्प्ले है ना, वो थोड़ा लो, लो कैटेगरी की है, जो कलर को ज्यादा बूस्ट करके दिखाती है। आपकी जो कैटेगरी वो मोबाइल है ना, उसकी डिस्प्ले उतनी अच्छी क्वालिटी की नहीं है, वो कलर को ज़्यादा बूस्ट दिखाती है। जैसे लाल को ज़्यादा लाल दिखाएगी, हरा को हरा दिखाएगी, बूस्ट करके दिखाती है, तो इसलिए ऐसा दिखता होगा भाई, है ना। ऐसी अच्छा, इस ये चीज़ लिखी थी क्या, ये चीज़ लिखी थी? अरे बाप रे, देखो बेटा ऐसा है, चाहे कोई आदमी लिपस्टिक लगाए, क्रीम लगाए या कुछ भी लगाए, आप लोगों का काम है पढ़ने का, आप पढ़ा करो, ठीक है। नहीं आप कुछ लगाने के लायक नहीं रहोगे, मैं ये जरूर कह देता हूं, आप लोग कुछ भी लगाने के लायक नहीं रहोगे, ये पक्की बात है। इसलिए मैं कहता हूं कि आप लोग पढ़ाई करो, ये इधर उधर की बातें छोड़ दो, क्योंकि जिस जिस काम को तुम करने जा रहे हो ना, वो आपके गुरुजी बहुत दिन पहले कर चुके हैं। उस काम को आपके गुरुजी बहुत ही दिन पहले कर चुके हैं, ठीक है। एक बहुत बड़े सज्जन पुरुष हुए थे, उन्होंने कहा कि जाति ना पूछो संत की, पूछ लीजिए ज्ञान, और मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो म्यान। जब मैं आपको टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ाऊंगा ना, तो ये चीज समझाऊंगा कि टीचर की शक्ल कैसी है, वो अच्छा दिखता है या वो भद्दा दिखता है या वो मोटा दिखता है या वो पतला दिखता है।
एक गिलास बंद होएगी का?
आपको टीचर की शक्ल से मतलब नहीं होना चाहिए, आपको लगातार आपकी चीज पर, पढ़ाई पर आपको नीचे रखना।
अभी बना के दो।
हाँ ठीक है, तो ठीक है साथियों, अब हम मिलेंगे कल।
कितना?
कोई बात नहीं, जिनको ढंग से पढ़ना है वो डेली पढ़ा करो, ओके। जिनको ढंग से पढ़ना है वो डेली पढ़ा करो। अब हम मिलेंगे कल की क्लास में, और अब हम कल मिलेंगे और कल हम इसका अलग अगला अगला चैप्टर पढ़ने के लिए तैयार हो जाएंगे। चलिए साथियों, तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद जय भारत कहते रहिए। शुक्रिया।